मेरे चैनल पर आपका स्वागत है शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी यह रेसिपी बहुत ही फटाफट बन जाती है बहुत ही कम इंग्रेडियन्स इसमें चाहिए होते हैं तो एक बार आप ही जरूर बना के देखिए चावल लेंगे हम दो टेबल स्पून मैंने एक देडर घंटे के लिए से विगओ के रख दिये थे इसके हम दबा के देख सकते हैं तो टुकले हो रहे हैं अब हम इसको डाल देंगे जार में साथ ही में हम इसमें डाल देंगे कुछ बदाम मैंने बिगो के रखी ती और कुछ फिस्ते बिगो के रखे थे इनके छिलके निकाल दिये हैं तो ये 10-12 फिस्ते हैं और 10-12 बदाम हैं इनको भी जार में डाल देंगे ताकि ये जल्दी गाड़ा हो जाए उसके बाद में हम इसमें डाल देंगे आधा बोल दूद दूद या पानी अब कुछ भी लेके इने ग्राइंड कर सकते हैं तो ये अच्छी सी पेस्ट बन इसकी कश fij बनाने के बाद में हम लेलेंगे एक osslair डालेंगे फानी थोड़ा सा और वेक लीटर तो डाल देंगे अब देख सकते हैं यह पेस्ट कैसी बनी है अब हमने इसमें डूप डाल दिया है उसके बाद में इसमें बौईल लाएंगे और फिर medis टाल देंगे की टालने के बाद में हीं भाद हिलती रहना है यह बहुत ही आसानी से बन जाती है और ये फटाफट बन जाती है अचानक से आपको कुछ डेजर्ट खाने का मन है और घर में कुछ भी लिए तो आप ये जल्री से बना के खा सकते हैं अब ये पेस चालने के बाद हम इसे हिलाते रहेंगे साइड में से थोड़ा थोड़ा निकालते जाएंगे तो आप देख सकते हैं थोड़ी ये गाड़ी भी होने लगी है अब मेरी यहां पर बदाम और फिस्ता की स्लाइसेज ली है तो भी सर्वियों का मौसम है जितना भी ह क्था खाते हैं अच्छा रहता है मैं इसमें ज्याधा डाल दिये ृov 5ट सके हैं अब अभी इतना गाडाण होने लगा ऐलाइचि का बचल राइफ्पून 10-1 लाइची पाउडर एम इसमें आदा वोल शक्कर मैंने लीए मेरे पास में पिसिवी शक्कर थी तो मैंने गो ले ली है अब कोई भी शक्क ले सकते हैं और थुड़ा अपने आप से कम ज़ादा मीठा एड़्जस कर सकते हैं शक्क्र मैल्ट होने सर्दियों का मौसम है तो ये गर्मा गरम अच्छी लगेगी उपर से मैंने गामिश किया है बदाब और पिस्ता की कुछ स्लाइस से अपनी चॉइस के कोई भी ड्राइफ रूट से आप इने सर्व कर सकते हैं एक बार आप जरूर बना के ट्राइब कीजिए फटाफट बनने देजर्ड है यह और काफी हेल्दी है टेस्टी है पॉस्टिक है तो यह देखिए इससे भी बहुत ज्यादा बनी है मैंने अभी आपको इतना ही बताया है सर्व करके